Hello everyone, a very good evening to all of you. I am Shrimi Srivastava और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Crpc के आगे के important sections. Now last class में जो है हमने डिस्कस किया था समन ट्रायल क्या होता है, समरी ट्रायल क्या होता है, वो सारी चीज़ें, सारे ट्रायल्स हमने डिस्कस किए थे। और आज के इस क्लास में हम स्टार्ट करेंगे प्ली ऑफ बार्गेनिंग से, ठीक है, प्ली बार्गेनिंग से एक्चुअली, ठीक है। Now what is plea bargaining? Plea bargaining के रिस्पेक्ट में क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है Prelims के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वो देखेंगे। यहाँ पे सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है, कौन से ईयर से ये ऐड किया गया है उससे आपका क्वेश्चन बनता है, और प्ली ऑफ प्ली बार्गेनिंग होता क्या है वो भी हम आज के सेशन में डिस्कस करेंगे। इसके आगे के सारे जो इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं, क्योंकि अगेन Crpc बहुत लेंदी सब्जेक्ट है, राइट? तो सारे लेंदी सब्जेक्ट में सारे सेक्शंस आपको नहीं पढ़ने हैं, जो भी एग्जाम के लिए रेलेवेंट है, जो जिससे ज्यादा क्वेश्चन हम देखते हैं हर बार पूछे जा रहे हैं, वो आपको ध्यान में रख के चलना है। A very good evening, it's not good afternoon, it's good evening now, ठीक है। तो very good evening to everyone out there. चलो स्टार्ट करते हैं सेशन को, ऑलरेडी थोड़ा सा लेट चल रहे हैं। तो यहाँ पे प्ली बार्गेनिंग का जो ये चैप्टर है दैट इज चैप्टर 21A, ठीक है, 21A में दे रखा है आपका प्ली बार्गेनिंग। नाउ ये जो है आपका इंसर्ट किया गया था 2006 में, ठीक है, एक्ट 2 ऑफ 2006 में ये चैप्टर आपका ऐड किया गया था। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, Prelims एग्जाम के लिए ये चीज आपकी इंपॉर्टेंट है। नाउ नेक्स्ट इज 265A जो बात करता है application to this chapter. Now ये जो पूरा चैप्टर है ना, इस पूरे चैप्टर में सिर्फ प्ली बार्गेनिंग की बात करी गई है, ठीक है। तो हम वो एरियाज को कवर अप करेंगे जो आपके Prelims में पूछे जाते हैं आपसे, राइट। तो सबसे पहले देखो कि चैप्टर किस पे एप्लीकेबल होता है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, this chapter shall apply in respect of an accused against whom, जिसके अगेंस्ट कोई रिपोर्ट फॉरवर्ड हुई है 173 में, ठीक है, कि उसने ऑफेंस कमिट किया है, कौन सा, और ये अपीयर हो रहा है कि उसने ऑफेंस कमिट किया है, an offense which is punished uh, with a punishment of death, imprisonment for life or imprisonment for a term exceeding 7 years has been provided under the law for the time being in force. Okay, तो इस पे applicable होता है उन accused पे जिन्होंने ये offense किया, जिसके respect में एक चार्जशीट फाइल हुई है 173 में कि भाई उसने ये particular particular offenses पे उस, उसके ऊपर allegations लगे हैं कि उसने ऐसा कोई ऑफेंस किया है जिसमें डेथ पेनल्टी है, लाइफ इंप्रिजनमेंट है, या फिर सात साल से ऊपर की सजा है, राइट। या फिर आ, ये उन, उन पे लगेगा ये चैप्टर आपका, उन पे एप्लीकेबल होगा जहां पे मजिस्ट्रेट जो है आपका कॉग्निजेंस ले रहा है किसी ऑफेंस का on complaint other than the offence for which the punishment of death or imprisonment for life or imprisonment for ex, uh, term exceeding 7 years has been provided under the law for the time being in force, and after examining the complainant and the witnesses, 200 में एग्जामिन करने के बाद कंप्लेनेंट और विटनेस को इशू किया है प्रोसेस 2000 204 में, राइट, दो सौ चार में इशू किया है प्रोसेस। अब यहाँ पे एक वेरी इंपॉर्टेंट थिंग जो Prelims से पूछी जाती है, दैट इज दिस थिंग। ये जो लाइन है आपकी ये एग्जाम में पूछी जाती है कि जो ये प्ली बार्गेनिंग है ये एप्लीकेबल किस पे नहीं होता है, बट डज नॉट अप्लाई। ये एग्जाम में पूछा जाता है कि प्ली बार्गेनिंग किस पे अप्लाई नहीं होता है, उन चीज उन ऑफेंसेस पे अप्लाई नहीं होता है जो अफेक्ट करते हैं socio economic condition of the country और हैज और उन ऑफेंसेस पे has been committed against a women और a child below the age of 14 years. तो ये तीनों चीजें आपको ध्यान में रखनी है Prelims के लिए। क्लियर? प्ली बार्गेनिंग बेसिकली यहाँ पे वो कह रहे हैं कि हमारा जो एक्यूज है वो पर्सन कहता है कि वो अपनी जो भी उसको सेंटेंस है उस पर बार्गेनिंग करता है, ठीक है, उस पर रिक्वेस्ट करता है कि भाई कोर्ट टू बी थोड़ा लीनियंट तरीके से उसको सजा दे या फिर पनिशमेंट या सेंटेंस को थोड़ा रिड्यूस कर दे, तो वहां पे इसको हम क्या कहते हैं, प्ली बार्गेनिंग कहते हैं। बेसिकली ब्रॉड ब्रॉड कंसेप्ट में आप इस तरीके से समझो, right. Now for the purpose of subsection 1, the central government shall by notification determine the offence under the law for the time being which shall be the offence affecting the socio economic condition of the country. अब वो कौन से ऑफेंसेस है जो जो अफेक्ट करेंगे सोशो इकोनॉमिक कंडीशन कंट्री के, उसको कौन बताएगा, उसको सेंट्रल गवर्नमेंट बताएगी। अगेन इंपॉर्टेंट है Prelims के लिए, ठीक है, कि वो कौन से ऑफेंसेस होंगे जो अफेक्ट करेंगे सोशो इकोनॉमिक कंडीशन कंट्री के, उसके रिस्पेक्ट में कौन बताएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट बताएगी। ये आपका इंपॉर्टेंट है Prelims के लिए। Clear? Now next is application for plea bargaining. Again apply कौन करता है यहाँ पे, a person accused of an offence में file an application for plea bargaining. कौन प्ली बार्गेनिंग करेगा, ऑफ कोर्स एक्यूज पर्सन करेगा, ठीक है, वो कोर्ट में एप्लीकेशन लगाता है in which such offence is pending for the trial, right. और यहाँ पे आ, फिर अगेन बहुत सारे डिटेल में हमें जाके नहीं देखना है, एग्जाम के लिए हमें जो चीज़ इंपॉर्टेंट है कि भाई यहाँ पे इन कैमरा प्रोसीडिंग्स भी होती हैं, ठीक है, एक एक चीज़ ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो ये गाइडलाइंस दे रखी हैं for mutual satisfactory disposition, basically ये आपका मेंस में पूछा जाता है, ठीक है, मेंस में आया भी था आई गेस आरजेएस में uh, 2019 वाले आरजेएस के मेंस के एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आया था प्ली बार्गेनिंग के रिस्पेक्ट में, जिसमें गाइडलाइंस पूछी गई थी। तो you can just go through it. Again exam के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, Prelims के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक। Prelims में इस एरिया से ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, बस यही पूछा जाता है कि प्ली बार्गेनिंग क्या कहते हैं किस पे अप्लाई नहीं होता, डज नॉट अप्लाई वाली जो लास्ट लाइन मैंने बताई वो इंपॉर्टेंट पूछी जाती है। और सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस कौन डिसाइड करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि वो कौन से ऑफेंसेस होंगे जो आपका अफेक्ट करेंगे, ठीक है। ये प्री में नहीं आएगा, हाँ मतलब इतना डिटेल क्वेश्चन प्ली बार्गेनिंग से ज्यादा नहीं आते हैं, बस सेक्शन नंबर, चैप्टर नंबर कब इंट्रोड्यूस किया ये पूछ लेता है, किस पे अप्लाई होता है किस पे अप्लाई नहीं होता ये पूछ लेता है। क्लियर? बाकी इतना डिटेल में नहीं पूछा जाता।
It's evening after 4 also, ठीक है। Anyways back back to the business. यहाँ पे देखो uh, बाकी इतने कुछ uh, आपसे क्वेश्चन नहीं आएंगे, बस ये ध्यान रखना कि 265 ए से 265 एल तक दे रखा है प्ली बार्गेनिंग का चैप्टर। चैप्टर 21 है, 21 ए है, 2006 में आया है। वो किस पे एप्लीकेबल होता है ये, बस इतने ही क्वेश्चंस आपके प्ली बार्गेनिंग में Prelims में बनते हैं। Clear. Now again this chapter, that is chapter 32, 22, I am sorry 22, chapter 22 से आज तक तो मैंने कोई भी क्वेश्चन Prelims में नहीं देखा। समटाइम्स uh, कभी कभी अगर मतलब बहुत रेयरली कोई क्वेश्चन आया होगा तो आया होगा, बट अदरवाइज इस चैप्टर से कोई क्वेश्चन नहीं एग्जाम में पूछा गया अभी तक, मेरी नजरों में तो नहीं पूछा गया। तो it is a dry area, you just want तो you can just go through it, एक बार बस एक बार रीडिंग लगा लेना, अदरवाइज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, छोड़ भी सकते हो इसको। Clear. Now next is evidences in inquiry and trial. Now ये चैप्टर जो है आपका, इसका बहुत इंपॉर्टेंस है, इस चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंस है इस वजह से क्योंकि इस चैप्टर के कुछ क्वेश्चंस आपसे डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं Prelims एग्जामिनेशन में। सबसे पहले लैंग्वेज ऑफ द कोर्ट 272 में दे रखा है। अगेन लैंग्वेज कोर्ट की कौन डिसाइड करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी। This section is important. Now यहाँ पे 273 क्या कह रहा है, ये अगेन Mains के पर्सपेक्टिव के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये सेक्शन। अदरवाइज यहाँ पे बेसिकली कह रहा है कि evidence to be taken in presence of the accused, कि जो भी आप एविडेंसेस लोगे इंक्वायरी और ट्रायल के टाइम पे, तो उस पर्टिकुलर टाइम पे आपको जितने भी एविडेंसेस लेने हैं वो एक्यूज के प्रेजेंस में लेने हैं, ये बात कह रखी है 273 में। नाउ एक बार पढ़ लो, except as otherwise expressly provided, all evidences taken in course of inquiry or uh, in the course of trial or other proceedings shall be taken in presence of the accused or where his personal attendance is dispensed with in the presence of his pleader. और अगर मान लो कोर्ट ने उसकी पर्सनल अटेंडेंस को डिस्पेंस कर रखा है तो फिर उसके प्लीडर के प्रेजेंस में आप सारे एविडेंसेस को लोगे, ठीक है, ट्रायल के टाइम पे, in the course of trial, right. Provided that where the evidence of a woman below the age of 18 years who is alleged to have been subjected to rape or any sexual offences is to be recorded, the court may, uh, may take appropriate measures to ensure that such woman is not confronted by the accused at the time of ensuring the right of cross examination of the accused. यहाँ पे बेसिकली कह रहा है कि जो विक्टिम है, अगर मान लो कोई रेप विक्टिम है, तो कोर्ट इस बात को इंश्योर करेगा कि जब क्रॉस एग्जामिनेशन हो रहा है या फिर जब एविडेंसेस रिकॉर्ड हो रहे हैं तो वो विक्टिम जो है उस एक्यूज के सामने ना आए जिस टाइम पे आपके एविडेंसेस रिकॉर्ड हो रहे हैं, इस बात को कोर्ट इंश्योर करेगा। Clear. Next is record in summon cases and inquiries. उस पर्टिकुलर केस में अगेन Prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है ये sections, you can leave these sections, आप मार्क कर सकते हो कि इतने इंपॉर्टेंट सेक्शंस नहीं है ये Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, ठीक है। Now next is recording of examination of accused, जो हमने 164 वाले सेक्शन में पढ़ा था कि रिकॉर्डिंग किस मैनर में होगी, 281 की मैनर में होगी। और 281 में क्या दे रखा है रिकॉर्डिंग का मैनर, कि क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में बेसिकली रिकॉर्डिंग होती है स्टेटमेंट और कन्फेशंस की। क्लियर। तो ये बात ही 281 में दे रखी है कि कैसे कैसे uh, आपके स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड किए जाएंगे।
Right now this again commission for the examination of witness not very important, prelims के लिए आप इतना पार्ट छोड़ सकते हो। इसमें आपका कमीशंस के रिस्पेक्ट में बात कही गई है और सेम कमीशन जैसे हमने उसमें पढ़ते हैं, राइट, सीपीसी में पढ़ते हैं, ठीक है। नाउ ये वाले जो कमीशन हैं बेसिकली इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी उन सब के लिए ही है, तो यहाँ पे ये वाला पार्ट आप छोड़ सकते हो, not very important for the examination. Prelims में तो कोई क्वेश्चन नहीं बनता इससे। नाउ एक बार डीजीएस में क्वेश्चन आया था 293 से, सेक्शन 293 से एक बार डीजीएस का क्वेश्चन मेरे को याद है, अभी याद आ रहा है कि डीजीएस में पूछा गया था report of certain government scientific experts. अब उसके रिस्पेक्ट में यहाँ पे क्वेश्चन जो बेसिकली आया था वो आया था इस क्लॉज से, आपका क्लॉज ई से, कि उसमें director, deputy director, assistant director भी होते हैं सेंट्रल फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी और स्टेट फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी में, ठीक है। तो ये सारे लोगों की रिपोर्ट के रिस्पेक्ट में बात हो रहा है कि भाई ये सेक्शन अप्लाई होता है to the government scientific experts, namely all these experts. एक बार गो थ्रू कर लेना। डीजीएस में आया था, यूपी आ, या फिर Bihar या फिर Chhattisgarh, इन सब में एक्सपेक्ट नहीं है कि इन एरिया से कोई क्वेश्चन आए, ठीक है, क्योंकि ये सब ड्राई एरिया है। वैसे पढ़ना इंपॉर्टेंट है इनको, बट अदरवाइज Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ने की जरूरत नहीं है, I would say, ठीक है। आप इसको छोड़ सकते हो क्योंकि बाकी और भी बहुत सारी चीजें हैं जो सुपर इंपॉर्टेंट है पढ़ने के लिए, उस पर ध्यान दे सकते हो, उसको एक बार को छोड़ सकते हो, राइट। नाउ देखो, I am not encouraging this thing कि यार छोड़ के जाओ और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पढ़ के जाओ, ऐसा मैं इंकरेज नहीं कर रही हूँ। But then when it comes to revision और you can say when it comes to आपको कि बहुत इंपॉर्टेंट एरियाज ये पहले जो क्वेश्चन जिससे ज्यादा बनते हैं वो कवर अप करना है, तो उसके उसमें ये टॉपिक्स आपके नहीं आते हैं, right. Now record of evidence in absence of the accused, वहां पे क्या बताया था 273 में कि भाई एविडेंसेस रिकॉर्ड होंगे ट्रायल के दौरान in the presence of the accused, और अगर एक्यूज नहीं है तो फिर उसके प्लीडर के प्रेजेंस में होंगे, राइट। अब यहाँ पे 299 में क्या कह रहा है, record of evidence in absence of accused, उस तब क्या होगा, if it is prove that an accused has been absconded, अगर ये प्रूव हो जाता है कि एक्यूज पर्सन आपका अब्सकॉन्ड कर रहा है, ठीक है, अब्सकॉन्डेड भाग रहा, भागा हुआ है, and that there is no immediate prospect of arresting him, और कोई भी तरीका नहीं है कि आप उसको अरेस्ट कर सकते हो, the court competent to try और commit for trial such person for the offence complained of may in the in his absence examine the witness. तो अगर मान लो आप उसको अरेस्ट नहीं कर पा रहे हो, वो भागा हुआ है, वो भगौड़ा है, तो उस पर्टिकुलर केस में आप विटनेसेस के एविडेंसेस को ले सकते हो, ठीक है, एग्जामिन कर सकते हो विटनेसेस को, produce on behalf of the prosecution and record their disposition, और उनकी डिस्पोजिशन जो भी वो टेस्टिमनी देते हैं विटनेसेस उसको रिकॉर्ड कर सकते हो, and and such disposition may on the arrest of such person be given in evidence against him into the inquiry into a trial for the offense which he has been charged. If the deponent is dead or incapable of giving evidence, cannot be find, cannot be found or his presence cannot be procured without any amount of delay, expense or inconvenience which under circumstances would be unreasonable. अब बेसिकली यहाँ पे कह रहा है कि मान लो अक्यूज पर्सन भागा हुआ है या भगौड़ा है या उसको आप अरेस्ट नहीं कर पा रहे हो, by by all your means आप उसको अरेस्ट नहीं कर पा रहे हो, उसको काबू में नहीं ला पा रहे हो, तो उस टाइम पे उसके एब्सेंस पे भी आप विटनेसेस के एविडेंसेस ले लोगे, उनके सारे डिपोजिशंस ले, ले लोगे, लिख लोगे, सारी टेस्टिमनी उनकी अपना रिकॉर्ड कर लोगे उसको, ठीक है, फिर उन एविडेंसेस को आप उसके अगेंस्ट यूज कर सकते हो उस पर्टिकुलर एक्यूज पर्सन के अगेंस्ट, राइट। नाउ 300 से क्या आता है, डबल जिपार्डी का सेक्शन है ये, ठीक है। तो इसको, इससे बेसिकली इस सेक्शन से एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसके नेक्सस में आपका ये बेसिकली बात करता है डबल जिपार्डी की, जो आपका आर्टिकल 20 में भी दे रखा है कॉन्स्टिट्यूशन के, तो उसके नेक्सस में क्वेश्चन पूछा जाता है। मेंस के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, Prelims के लिए सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है, that person one convicted or acquitted not to be tried for the same offence. अगर एक पर्सन को आपने एक बार कन्विक्ट कर दिया है या एक्विट कर दिया गया तो सेम ऑफेंस के लिए आप उसको दोबारा ट्रायल नहीं करोगे। ये जस्ट है इस पर्टिकुलर सेक्शन का, राइट। इलस्ट्रेशन देख लेना, अगेन इंपॉर्टेंट है। अपीयरेंस बाय पब्लिक प्रोसिक्यूटर, यहाँ पे अगेन ये सारे सेक्शंस आपके डायरेक्टली सेक्शन नंबर से पूछे जाते हैं। लीगल एड कहाँ पे दे रखा है, कौन दे रहा है, वो सारी चीजें आपको पढ़नी होती है Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। नाउ यहाँ पे क्या कह रहा है, अपीयरेंस बाय पब्लिक प्रोसिक्यूटर, तो पब्लिक प्रोसिक्यूटर और assistant public prosecutor in charge of the case may appear and plead without any written authority before the any court in which that case is under inquiry, trial और अपील। तो यहाँ पे बेसिकली कह रहा है कि अपीयर uh, कौन होगा, पब्लिक प्रोसिक्यूटर होगा अपीयर केस में, वो उन सबके रिस्पेक्ट में बता रखा है। सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है, 301 में दे रखा है appearance by public prosecutor, that is important for the prelims. Now next, permission to conduct prosecution, again not very important for the examination. Now this is important, 303, ठीक है, सेक्शन नंबर 303 नंबर इंपॉर्टेंट है। Person, right of person against whom proceedings are initiated to be defended. Any person accused of an offense before a criminal court or against whom proceedings are instituted in this court may be uh, may may have a right to be defended by a pleader of his choice. ये बात कहाँ पे दे रखी है, 303 में दे रखी है कि accused person के पास एक राइट है कि वो अपने आप को uh, अपने अपने चॉइस ऑफ प्लीडर से अपने आप को डिफेंड करा सकता है कोर्ट में, राइट। ये अगेन इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, बार बार पूछा गया है एग्जामिनेशन में, right. Now next is legal aid to the accused at state expenses in certain cases, कि भाई लीगल एड दिया जाएगा, फ्री लीगल एड दिया जाएगा एक्यूज पर्सन को at the expense of the state. अब यहाँ पे अगेन ये सेक्शन आपका इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, Prelims में क्वेश्चन आते हैं that where in the trial before the court court of session, जहां पे भी कोई ट्रायल चल रहा है before the court of session, right, the accused is not represented by the pleader, और accused आपका रिप्रेजेंट नहीं किया गया है प्लीडर द्वारा, and where it appears at the uh, appears to the court that the accused has not sufficient means to engage a pleader, या फिर जहां पे कोर्ट को ऐसा लगता है कि accused person के पास sufficient पैसे नहीं है कि वो प्लीडर ले सके, uh, कोई भी एडवोकेट हायर कर सके अपने केस के लिए, the court shall assign a pleader for his defence at the expense of the state. किसके एक्सपेंस पे? स्टेट के एक्सपेंस पे कोर्ट जो है एक प्लीडर असाइन कर देगी उस एक्यूज्ड पर्सन को, ताकि वो एक वैलिड डिफेंस सेटअप कर सके before the court of law. Now fair trial के लिए क्या है भाई, दोनों पार्टी अपने भी पक्ष पर भी बात करें, ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई एक पार्टी जो है उनके बेचारे के पास प्लीडर नहीं है, अगर एक्यूज पर्सन के पास, तो अपना डिफेंस कैसे रख पाएगा। तो फेयर ट्रायल के लिए दोनों को अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, राइट।
Opportunity of being heard. तो यहाँ पे बेसिकली क्या कह रहा है कि अगर मान लो उसके पास नहीं है, सफिशिएंट मीन्स नहीं है एक्यूज्ड पर्सन के पास, तो वो जो है स्टेट के एक्सपेंस पे उसको एक प्लीडर प्रोवाइड कर दिया जाता है। ये ध्यान रखना, स्टेट के एक्सपेंस पे किया जाता है। नाउ हाई कोर्ट में with the previous approval of the state government may rule, uh, make rules providing for mode of selecting pleaders, facilities to be allowed to such pleaders and the uh, fee payable to such pleaders by the government and generally for carrying out the purpose of subsection 1. तो अगेन क्लॉज 2 Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है यहाँ पे कि हाई कोर्ट जो है किससे, गवर्नमेंट uh, से, स्टेट गवर्नमेंट से प्रीवियस अप्रूवल लेकर हाई कोर्ट जो है रूल्स बनाएगा, और वो रूल्स किसके रिस्पेक्ट में होंगे? पहला क्या मोड ऑफ सेलेक्टिंग है कि किस क्या, क्या मोड होगा सेलेक्ट करने का प्लीडर को, दूसरा क्या फैसिलिटीज प्रोवाइड करी जाएंगी, और तीसरा इन फीस। तो Prelims में अगर पूछा जाए कि रूल्स कौन बना रहा है, तो यहाँ पे high court with the previous approval, previous approval of the state government rules बना रहा है in respect of appointment of the pleader, कि कौन से प्लीडर को सेलेक्ट प्लीडर को सेलेक्ट करना है, उनकी क्या फीस रहेगी, ठीक है, और उनको क्या फैसिलिटीज प्रोवाइड करी जाएंगी वो, राइट। नाउ थर्ड क्लॉज क्या कहता है, the state government may by notification direct as from such date as may be specified in the notification the provision of subsection 1 और 2 shall apply in relation to any class, any class of trial before the other court in the state as they apply in relation to the trial before the court of session. तो यहाँ पे बेसिकली ये इंपॉर्टेंट है, फ्री लीगल एड दी जाती है, यहाँ पे लीगल एड प्रोवाइड करी जाती है एक्यूज्ड पर्सन को अगर उसके पास प्लीडर नहीं है तो, राइट। नाउ नेक्स्ट देखो, uh, procedure when the corporation और registered society and accused, not very important, बस एक बार गो uh, थ्रू कर सकते हो सेक्शन नंबर का। Now this is very important, that is section 306 जो बात करता है tender of pardon to accomplice, ठीक है। अकम्प्लिस मतलब जो गवर्नमेंट अप्रूवर हो जाता है, जो uh, क्या कहते हैं, जिसने मिलके काम किया। अकम्प्लिस क्या होता है कि भाई मान लो पांच लोग हैं, इन्होंने मिलके साथ में कोई पर्टिकुलर ऑफेंस किया ना, उनमें से एक आदमी जो है वो इन सब के खिलाफ एविडेंसेस दे रहा है और वो गवर्नमेंट की तरफ होकर इन सब के खिलाफ पूरा बता रहा है, वो इन्वॉल्व था, ठीक है, he was a part of the crime, he was the he has he has been participating in the offence पूरी तरीके से, बट लास्टली जाके वो वहां पे क्या कहता है कि मैं इन चारों के खिलाफ सबूत दूंगा, मैं पूरे इन चारों के खिलाफ सही से बताऊंगा कि क्या क्या हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे उसको अकम्प्लिस कहते हैं। नाउ यहाँ पे जो ये प्रोविजन है 306 का, ये प्रोसीजर बता रहा है tender to pardon an accomplice, ठीक है, कि भाई आप जो है उसको पार्डन कर दोगे, अकम्प्लिस को पार्डन कर दोगे। अब उसका क्या पूरा प्रोसीजर है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, और ये आपका Prelims और मेंस दोनों के लिए ही इंपॉर्टेंट है। See read out the section, क्या कहता है सेक्शन यहाँ पे कि with a view of obtaining the evidence of any person supposed to have been directly or indirectly concerned in or privy to an offence to which this section applies, the chief judicial magistrate, again prelims के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट या फिर metropolitan magistrate at any stage of investigation, inquiry into or trial of an offense, the, and the magistrate of first class inquiry uh, inquiring into or trying the offense at any stage of inquiry or trial may tender a pardon to such person On condition of making him making a full and true disclosure of the whole of the circumstances within his knowledge relative to the offense and to every other person concerned, whether principal or abettor in the commission thereof. ठीक है, तो बेसिकली क्या बता रहा है यहाँ पे क्लॉज 1 कि जो, अ, जब भी कोई मतलब कोई पर्सन है जो डायरेक्टली कनेक्टेड है उस पर्टिकुलर, उसने मिलके काम किया, उसने मिलके ऑफेंस कमिट किया है, यहाँ पे उस पर्सन को चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट अगर उस ऑफेंस को ट्राई कर रहा है, ठीक है, तो किसी भी स्टेज पे उसको पार्डन कर सकता है, या MM चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट एमएम या फिर जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास अगर ट्राई कर रहा है किसी ऑफेंस को, इंक्वायर कर रहा है किसी ऑफेंस को, तो किसी भी स्टेज पे इंक्वायरी या ट्रायल के वो क्या कर सकता है, पार्डन कर सकता है उस पर्सन को। किस कंडीशन पे, इस कंडीशन पे कि जो कुछ उसे पता है वो बिल्कुल सही बात बताएगा, सारी डिटेल्स देगा सर्कमस्टांसेस के रिस्पेक्ट में, कौन प्रिंसिपल था, कौन अबेटर था, किसने ऑफेंस किया, क्या हुआ, वो पूरी कहानी जो है सच सच बताएगा। इस, इस, इस कंडीशन पे उसको जो है माफ कर दिया जाएगा, उस पर्टिकुलर पर्सन को माफ कर दिया जाएगा, right. Now this section applies to, ये सेक्शन आपका अप्लाई किस पे होता है, द एनी ऑफेंस जो ट्राइबल है आपका exclusively by court of session, ठीक है, उन सारे ऑफेंसेस पे जो आपका एक्सक्लूसिवली ट्राइबल है किसके द्वारा, कोर्ट ऑफ सेशन द्वारा, और by the court of special जज appointed under the criminal law amendment act 1952, ठीक है, या फिर उस ये सेक्शन आपका एप्लीकेबल होता है on any offence punishable with the imprisonment which may extend to 7 year, 7 साल से ऊपर वाली सजाओं पे, ठीक है, 7 साल से ऊपर वाली सजाओं पे। क्लियर। तो any offence punishable with imprisonment which may extend to 7 years और विद मोर सीवियर सेंटेंस, या फिर तो बेसिकली कौन से कंडीशंस पे सेक्शन एप्लीकेबल हो रहा है, उन, उन ऑफेंसेस पे जो एक्सक्लूसिवली ट्राइबल है आपके कोर्ट ऑफ सेशन द्वारा पहला, या फिर उन सारे ऑफेंसेस पे जो आपके पनिशेबल हैं with the imprisonment of more than 7 years, ठीक है, जो which may extend to 7 years, 7 साल से ऊपर वाली सारी सजाओं पे, ठीक। Every magistrate who tender pardon under subsection 1, जो इन कंडीशन पे, इस कंडीशन पा-, पार्डन करता है अकम्प्लिस को कि भाई वो पूरी इंफॉर्मेशन देगा, जो भी मजिस्ट्रेट सीजीएम हो गया, एमएम हो गया, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास, जो भी ट्राई कर रहा है ऑफेंस को, इंक्वायर कर रहा है किसी ऑफेंस को, किसी भी स्टेज पे टा-, अ, अ, पार्डन कर सकता है, ठीक है, अकम्प्लिस को। उसके रिस्पेक्ट में क्या कह रहा है कि every magistrate who tender pardon under subsection 1 shall record his reason for doing so. उसको अपना रीजन रिकॉर्ड करना होगा कि भाई वो किस, अ, रीजन पे या किस चीज पे, किस कंक्लूजन पे अराइव होकर वो उसको पार्डन कर रहा है उस अकम्प्लिस को। Whether the tender was और was not accepted by the person to whom it was made, और क्या वो जिसने टेंडर, अ, अ, पार्डन किया है, ठीक है, कि क्या वो एक्सेप्टेड है उस पर्सन द्वारा, जो पर्सन द्वारा या नहीं, पे ये चीज उसको मेंशन करनी होगी। एंड शैल, अब देखो यहाँ पे शैल वर्ड यूज किया गया है, and shall on application made by the accused furnish him with a copy of such record free of cost, और फिर उसको इस, इस, इस चीज की कॉपी जो है फ्री ऑफ कॉस्ट दे दी जाएगी, इस रिकॉर्ड की कॉपी फ्री ऑफ कॉस्ट उसको प्रोवाइड कर दी जाएगी, ठीक है, उस एक्यूज पर्सन को जो चाहता है कि मुझे टेंडर, पार्डन कर दिया जाए। Clear? Now, every person accepting a tender of pardon made under subsection 1 shall be examined as a witness in the court of magistrate taking cognizance of the offence and in subsequent trial if any, shall, unless he is ready to, uh, already on bail, detain in custody until the termination of the trial. ठीक है, तो बेसिकली पार्डन के रिस्पेक्ट में जो Prelims में आपका क्या क्या पार्ट से क्वेश्चन बन सकता है, कौन टेंडर कर रहा है पार्डन, सीजीएम, एमएम या फिर जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास, किस स्टेज पे, किसी भी स्टेज पे कर रहा है, जब भी वो इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है किसी भी स्टेज पे वो पार्डन कर सकता है, ठीक है, अकम्प्लिस को। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे ये बनता है इस वाले से, किस कंडीशन पे कि वो ट्रू डिस्क्लोजर करेगा सारे सर्कमस्टांसेस के रिस्पेक्ट में, क्लियर, ऑफेंस से रिलेटेड। नेक्स्ट, इस क्लॉज से किस पे एप्लीकेबल होता है आपका सेक्शन थ्री नॉट सिक्स, थ्री नॉट सिक्स किस पे एप्लीकेबल होता है, उस पे कोर्ट ऑफ सेशन पे, उन ऑफेंसेस पे जो एक्सक्लूसिवली ट्राइबल है कोर्ट ऑफ सेशन द्वारा। दूसरा क्या कह रहा है कि जो ऑफेंसेस पनिशेबल है with the sentence of more, which में of the sentence extend to seven years, मतलब सात साल से ऊपर वाली सजाओं पे एप्लीकेबल होता है। यहाँ पे जब मजिस्ट्रेट टेंडर करेगा पार्डन तो उसको दो चीजें लिखनी होंगी, रीजन कि किस बेसिस पे आप उसको पार्डन दे रहे हो, और दूसरा उसको बताओ कि ये बताओगे कि वो एक्सेप्ट हुआ है या नहीं, ठीक है। और यहाँ पे एप्लीकेशन, वो जो एप्लीकेशन होनी चाहिए कि हाँ भाई मुझे पार्डन कर दिया जाए, उसकी एप्लीकेशन, उसके साथ साथ उसको फर्निश किया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट सारे रिकॉर्ड्स उस एक्यूज पर्सन को, राइट। नाउ Uh, तो ये तो आपका है पार्डन के रिस्पेक्ट में important examination point of view से। नाउ नेक्स्ट क्लॉज क्या कहता है कि every person accepting a tender of pardon may under subsection, जो भी पर्सन एक्सेप्ट कर रहा है टेंडर ऑफ पार्डन कि हाँ भाई मैं जो है आ, मुझे छोड़ दिया जाए, मुझे पार्डन कर दिया जाए, माफ कर दिया जाए, shall examine as a witness, फिर उसको एग्जामिन किया जाएगा विटनेस की तरह in the court of the magistrate taking cognizance, जो भी मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस ले रहा है उस ऑफेंस के रिस्पेक्ट में उसको एज अ विटनेस जो है एग्जामिन किया जाएगा, ठीक है। Shall already unless he is already on bail, अगर वो बेल पे है तो, तो कोई बात नहीं, अदरवाइज उसको डिटेन करके रखेंगे कस्टडी में until the termination of the trial, जब तक ट्रायल टर्मिनेट नहीं होता तो उसको कस्टडी में रखेंगे, ठीक है। Where a person has accepted a tender of pardon under subsection one and has been examined under subsection four, जहां पे उसने एक्सेप्ट कर लिया है टेंडर ऑफ पार्डन और साथ में उसको एग्जाम उसको एग्जामिन कर लिया as a witness under clause four, the magistrate taking cognizance of the offence without making any further inquiry inquiry in the case क्या करेगा, committed for the trial, trial के लिए कमिट कर देगा to the court of session if the if the offence is exclusively triable by the court of session, ठीक है। और if the magistrate taking cognizance is the chief judicial magistrate, right, या फिर to a court of special जज जो अपॉइंट किया गया है criminal law amendment act 1950 to save the offence is exclusively triable by that court. In any other case make over the case to the chief judicial magistrate. और दूसरे केसेस में वो किसको मेक ओवर कर देगा केस, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को, who shall trial the case itself, right. तो बेसिकली ये है आपका इंपॉर्टेंट पार्डन के रिस्पेक्ट में। Is it clear? Tell me, अभी तक समझ में आया? Come on hurry up, tell me, अभी तक समझ में आया? Hurry up hurry up hurry up hurry up, so that we can move ahead.
Yes, okay okay okay, cool. चलो आगे, power to direct tender of pardon again at any time after the commencement. देखो टाइम देखो यहाँ पे, ये Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। Now again Prelims के लिए जो क्वेश्चन बनता है यहाँ पे, power to direct tender of pardon at any time after the commitment of the case but before judgment is pass. Judgment pass होने से पहले और केस कमिट करने से के बाद, the court to which the commitment is made may, with a view of obtaining the, uh, obtaining at the trial the evidence of any person supposed to have been directly or indirectly concerned in or privy to any such offense, tender a pardon uh, on the same condition to such person. Basically यहाँ पे क्या टाइम बता रहा है, at any time after the commitment and before the judgment is passed. ये Prelims के लिए आपका इंपॉर्टेंट है। Clear? Now again next, ये सेक्शन भी आपका इंपॉर्टेंट है, Mains के लिए इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। Trial of a person not complying with the condition of pardon. अब भाई किसी, किसी कंडीशन पे आपको रखा था ना, और कंडीशन क्या थी आपको पार्डन करने को, उस अकम्प्लिस को पार्डन करने की कंडीशन क्या थी कि वो सब कुछ सच सच बताएगा उस ऑफेंस के रिस्पेक्ट में, ठीक है, सारी बातें बताएगा, सारे डिटेल्स बताएगा कि कौन प्रिंसिपल था, कौन अबेटर था, किसने ऑफेंस किया, किसने क्या किया, वो सारी कहानी बताएगा ऑफेंस के रिस्पेक्ट में। इसी शर्त पे तो आपको माफ किया गया था। नाउ अगर वो उन शर्तों को नहीं मानेगा तो क्या प्रोसीजर होगा, वो दे रखा है 308 में, ठीक। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, where in regard to the person who has accepted a tender of pardon under section 306 307, जिसने एक्सेप्ट कर लिया है कि हाँ मैं आपको सारी डिटेल्स बताऊंगा, मैं एज अ विटनेस एग्जामिन होऊँगा, सारी बातें मान ली है उसने, अब वो कंप्लाई नहीं कर रहा है उन कंडीशन से, अब अपने आप को माफ करवाने के बाद वो कंप्लाई नहीं कर रहा है तो क्या होगा। यहाँ पे कह रहा है the public prosecutor certifies that in his opinion such person has either by willful concealing anything essential, या जानबूझ के वो कुछ छुपा रहा है, कुछ इंपॉर्टेंट बात छुपा रहा है, ऐसा पब्लिक प्रोसिक्यूटर को लगता है, ठीक है। पब्लिक प्रोसिक्यूटर सर्टिफाई सर्टिफाई करता है कि उसके ओपिनियन में कि यहाँ पे जो ये अकम्प्लिस है ना, वो कुछ विलफुली कंसील कर रहा है, कोई कोई बहुत एसेंशियल चीज जो है वो बता नहीं रहा है, जानबूझ के छुपा रहा है, या फिर by giving false evidence not complied with the conditions on which tender was made, ठीक है, जिन शर्तों पे आपको जो है माफ किया गया था आप वो उसको फुलफिल नहीं कर रहे हो, आप जो है जानबूझ के कुछ कंसील कर रहे हो, कुछ फैक्ट्स को कंसील कर रहे हो, या जानबूझ के आप जो है फॉल्स एविडेंस दे रहे हो। Naina, I guess it is pen paper mode, it is pen paper mode, it is pen paper mode शायद।
I, I'll just uh, clarify this on my Telegram channel, don't worry. Uh, Naina, I'll just clarify this, it is online or pen, pen, method, uh, pen or uh, paper mode, because last time तो pen paper mode था इसका, ऑनलाइन का uh, तो नहीं Chhattisgarh में I have never heard it, but then I'll confirm it on my Telegram channel, don't worry. ठीक है, now come back to this section. यहाँ पे कह रहा है कि कंप्लाई नहीं कर रहा है, जान मुझे कुछ छुपा रहा है, such person may be tried for the offence in respect of which the pardon was so tendered or for any other offence for which he appears to have been guilty in connection with the same matter and also for the offence for giving the false evidence. अब यहाँ पे कह रहा है कि अगर मान लो अगर ऐसा कुछ करता है तो उसको एज it is he treat किया जाएगा। मैम नेगेटिव मार्किंग रहेगी कैसी? Chhattisgarh में there is no negative marking. Admit card are out, admit card cards are out, Chhattisgarh के एडमिट कार्ड तो आ गए हैं ma'am, because it's pen paper mode according to me, but I'll check it out and I'll let you know. ठीक है, don't worry. Negative marking कैसे रहेगी? नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है वहां पे दिनेश, लास्ट ईयर तो there was no negative marking as far I remember. ठीक है, चलो गेट बैक, गेट बैक। इस पे हम बाद में डिस्कस कर लेंगे, सेशन के एंड में डिस्कस करेंगे, don't worry. Get back to this place, this section. क्या कह रहा है कि अगर वो फॉलो नहीं करेगा तो उसको भी एज आ जैसे जैसे सब लोगों को ऑफेंस की पनिशमेंट मिल रही है वैसे इसको भी मिलेगी, और साथ में इसको जो है फॉल्स एविडेंस देने की भी पनिशमेंट दी जाएगी, राइट। नाउ बाकी कुछ इसमें Prelims के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, जो था वो हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है। 306 इंपॉर्टेंट सेक्शन है, वो ध्यान रखना, ठीक। नाउ पावर टू पोस्टपोन और एडजर्न प्रोसीडिंग्स, यहाँ पे अगेन एडजर्नमेंट प्रोसीडिंग्स की बात कर रहा है कि कैसे एडजर्न होती है प्रोसीडिंग्स, ठीक है। इंपॉर्टेंट सेक्शन है आपका। यहाँ पे कह रहा है कि किसी भी इंक्वायरी, हर इंक्वायरी या हर ट्रायल में प्रोसीडिंग के shall be continued from the day by day until all the witnesses in attendance have been examined. Basically general rule क्या है कि रोज रोज जो है प्रोसीडिंग्स आपकी लगातार चलती हैं जब तक सारे विटनेसेस आपके एग्जामिन नहीं हो जाते, unless the court finds adjournment of the same beyond a following day to be necessary for reasons to be recorded. यहाँ पे जहाँ पे कोर्ट को लगता है कि हाँ भाई एडजर्नमेंट करने की जरूरत है, ठीक है, जहाँ पे वकील कहते हैं कि भाई एक तारीख डाल दो या फिर नेक्स्ट हमें नेक्स्ट डे दे दो, हमें कुछ एविडेंसेस प्रोड्यूस करने हैं या कुछ कलेक्ट करने हैं, तो उसके लिए यहाँ पे अगर कोर्ट को लगता है तो उसको रीजन रिकॉर्ड करना होता है, फिर एडजर्नमेंट मिल जाता है, राइट। नाउ यहाँ पे बेसिकली आगे प्रोवाइडेड that में क्या कह रहा है, where an inquiry or trial relates to an offence of rape या फिर रेप के रिस्पेक्ट में, the inquiry and trial shall as far as possible be completed within two months. तो फिर रेप के रिस्पेक्ट में इंक्वायरी और ट्रायल आपके रिस्पेक्ट, उसके रिस्पेक्ट में, रेप के ऑफेंसेस के रिस्पेक्ट में कंप्लीट हो जानी चाहिए within two months, right. Now next, if the court after taking the cognizance of the offence or commitment of the commencement of the trial finds it necessary advisable to postpone the uh, commencement of or the adjournment any inquiry or trial, it may from time to time for reason to be recorded postpone or adjourn the same on such term as it thinks fit for the time to reasonable and may warrant uh, and by warrant remand the remand the accused If in a custody. अब यहाँ पे बेसिकली क्या कहता है इस क्लॉज में कि अगर एडवाइजेबल है कि पोस्टपोन करना है या एडजर्न करना है तो कोर्ट रीजन रिकॉर्ड करके एडजर्न या पोस्टपोन कर देती है। Provided that no magistrate shall remand an accused person to custody under this section for a term exceeding पंद्रह दिन। तो यहाँ पे पंद्रह दिन से ज्यादा आप रिमांड में नहीं रख सकते एक्यूज्ड पर्सन को। Provided further where the witnesses are in attendance no adjournment or postponement shall be grant. जहाँ पे विटनेस जो है आ जाते हैं कोर्ट में, ठीक है, विटनेसेस जहाँ पे प्रेजेंट होते हैं कोर्ट में, उस केस में कोई भी एडजर्नमेंट या पोस्टपोनमेंट आपकी ग्रांट नहीं करी जाती है without examining them except for special reasons to be recorded in writing. मतलब अब मान लो विटनेसेस आ गए हैं कोर्ट में तो आप उनको एग्जामिन करोगे ही करोगे, तो फिर कोई भी पोस्टपोनमेंट नहीं होती, कोई भी एडजर्नमेंट नहीं होती। बट then again अगर एक स्पेशल सर्कमस्टांसेस हैं तो आपको रिकॉर्ड करना पड़ता है राइटिंग में, फिर एडजर्नमेंट हो जाती है, right. Provided also no adjournment shall be granted for the purpose only for enabling the accused person to show cause against the sentence propose to propose to be impose on him. ठीक है, इस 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 बात पे भी कि भाई इस बात पे भी आपको एडजर्नमेंट नहीं मिलती है कि भाई आ, आ, सिर्फ आप इस पर्पस के लिए एडजर्नमेंट ले रहे हो कि एक्यूज पर्सन को आप मौका दो कि वो शो कॉज करे कि सेंटेंस जो प्रपोज किया है उसके ऊपर अगेंस्ट उस पर इम्पोज किया है उसके रिस्पेक्ट में उसको मौका दो, इस बात पे एडजर्नमेंट नहीं दिया जाता है। ठीक है, प्रोवाइडेड ऑल्सो, अब ना ये जो इंपॉर्टेंट है ना, ये वाला प्रोवाइडेड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम से पूछ लेता है कि क्या क्या किन किन ग्राउंड्स पे एडजर्नमेंट होता है, ठीक है, और किन किन ग्राउंड्स पे एडजर्नमेंट नहीं होता। तो यहाँ पे कह रहा है कि no adjournment shall be granted at the request of the party except when the circumstances are beyond the control of the party. सिर्फ पार्टी अगर रिक्वेस्ट कर रही है कि एडजर्नमेंट कर दो तो उस पर एडजर्नमेंट नहीं होता है, अनलेस कि कोई ऐसी कंडीशन है जो कंट्रोल के बियॉन्ड है, मतलब आ, आ, वो पार्टीज के कंट्रोल में ही नहीं है, ठीक है, उससे उससे परे है, वो कंट्रोल ही नहीं कर सकती पार्टी, तो उस केस में एडजर्नमेंट हो सकता है, अदरवाइज सिर्फ पार्टी के रिक्वेस्ट पे एडजर्नमेंट नहीं होता है। Now second important fact, the fact that the pleader of the party is engaged in another another court shall not be a ground for adjournment. इस बात पे आप एडजर्नमेंट लेने गए हो कोर्ट में कि भाई मेरा वकील जो है दूसरे कोर्ट में बिजी है, तो इस बात पे एडजर्नमेंट ग्रांट नहीं करती है court, right. Where a witness is present in court but the party or his pleader is not present, the party or his pleader through though present in the court is not ready to examine or cross-examine the witness, the court may, if it thinks fit, record the statement of the witness and pass such order if it thinks fit, dispensing the examination in chief or cross-examination of the witness as the case may be. अब अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, ये कह रहा है जहां पे विटनेस प्रेजेंट है कोर्ट में, ठीक है, विटनेस प्रेजेंट है कोर्ट में बट पार्टी या उसका प्लीडर प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, प्रेजेंट नहीं है, या फिर वो पार्टी और प्लीडर प्रेजेंट है बट वो चाहता नहीं है उस पर्टिकुलर विटनेस को एग्जामिन करना या क्रॉस एग्जामिन करना, तो यहाँ पे कोर्ट के पास ये डिस्क्रिशनरी पावर है कि वो रिकॉर्ड कर सकती है स्टेटमेंट विटनेस का और फिर पास कर सकती है order as the court thinks fit, और फिर उस पर्टिकुलर विटनेस का एग्जामिनेशन और क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं होता है, ठीक है, डिस्पेंस कर देती है एग्जामिनेशन इन चीफ और cross examination in chief of the witness as the case may be. Clear? तो यहाँ पे बेसिकली ध्यान में ही रखना, ध्यान में ही रखने वाली बात है कि कौन से ग्राउंड्स पे आपका एडजर्नमेंट किया जा रहा है, कौन से ग्राउंड्स पे एडजर्नमेंट नहीं किया जा रहा है, ये क्वेश्चन बनता है आपका Prelims में। नाउ तीन सौ दस बात करता है लोकल इंस्पेक्शन की, not very important for the examination. तीन सौ ग्यारह Again it's a special power of the court, और ये सेक्शन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 311, 313, 319, 320, ये सारे सेक्शंस आपके बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ 311 में क्या कह रहा है, power to summon material witness और एग्जामिन पर्सन प्रेजेंट। ठीक है, कि यहाँ पे कोर्ट के पास एज अ मजिस्ट्रेट जब आप जज बन जाओगे तो आपके पास ये पावर होगी कि आपके पास ये राइट है, आपके पास ये पावर है कि आप अपनी पावर को एक्सरसाइज करके किसी भी विटनेस को सम्मन करके बुला सकते हो कोर्ट को किसी भी टाइम पे। ठीक है, और ये पावर आपको दे रखी है 311 में। और यहाँ पे क्या कह रहा है दैट एनी कोर्ट में, अगेन रीड आउट द लाइंस, अगर आप लाइन को ध्यान से देखोगे तो कोई भी कोर्ट में डिस्क्रिशनरी पावर है कोर्ट की एट एनी स्टेज, किसी भी स्टेज पे ऑफ इंक्वायरी, ट्रायल और other proceeding under this code, summon any person as a witness. तो यहाँ पे कोर्ट के पास एक्सक्लूसिवली एक्सक्लूसिव पावर है, यहाँ पे ये स्पेशल पावर कोर्ट को दे रखी है कि वो किसी को भी, किसी भी पर्सन को सम्मन कर सकता है और उसको बुला सकता है एज अ विटनेस, और examine any person in in attendance, और उसको एग्जामिन कर सकता है though not summon as a witness. ठीक है, इवन दो वो एग्जामिन कर सकता है किसी पर्सन को, दो नॉट, अगर आपने उसको फिर भी नहीं दिया है, ठीक है, आप सम्मन देके नहीं बुलाया बट फिर भी अगर वो आया है, वो है वहां पे, तो आप उसको एग्जामिन कर सकते हो, कोर्ट के पास स्पेशल पावर है। ठीक है, रीड अगेन, और examine any person in attendance, जो पर्सन वहां पे प्रेजेंट है उसको एग्जामिन कर सकते हो, though not summon as a witness, बेशक आपने उसको सम्मन नहीं कर रखा हो कि सम्मन देके बुला नहीं रखा हो एज अ विटनेस, राइट। और रिकॉल, या फिर यहाँ पे कोर्ट के पास अगेन वाइड पावर है कि वो रिकॉल कर सकता है या री एग्जामिन कर सकता है किसी पर्सन को जिसको वो ऑलरेडी एग्जामिन कर चुका है। And the court shall summon and examine और रिकॉल और re examine any such person if evidence appears to be essential to the just decision of the case. तो अगर मजिस्ट्रेट को ये लग रहा है कि भाई इस पर्टिकुलर विटनेस का टेस्टिमनी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि हम एक राइट डिसीजन में पहुंच सके केस के, जस्ट डिसीजन आ सके केस में, तो उस पर्टिकुलर केस में चाहे आप उस पर्टिकुलर विटनेस को एग्जामिन कर चुके हो या फिर नहीं किया है या आपने संबंध देके नहीं बुलाया है, तो आप किसी भी पर्सन को एग्जामिन कर सकते हो, संबंध देके बुला सकते हो, ऑलरेडी एग्जामिन विटनेस को दोबारा रिकॉल कर सकते हो, उसको दोबारा री एग्जामिन कर सकते हो। तो ये एक वाइड पावर दे रखी है सेक्शन 311 में कोर्ट को। Is it clear? Ma'am MPCJ की मेंस के लिए कोई best book? Learn online earn online, अच्छा very nice, learn online earn online, very nice यार। ठीक है, तो यहाँ एमपीसीजे की मेंस की कोई स्पेसिफिक बुक तो आई नॉट से यार, see I don't suggest books, to be honest I don't suggest book. I say कि आपको जो बुक अच्छी लग रही हो, जो लैंग्वेज में आपको अच्छी लग रही है वो बुक ले लो यार। ठीक है, स्पेसिफिक नहीं है, अशोक जैन की बुक है, ठीक है, मेंस की पर्सपेक्टिव की वॉल्यूम्स आती हैं उनकी, वो बुक बेस्ट है। बाकी आ, कोई भी बुक जो आपको समझ में आए वो ले लो।
Mains के लिए कोई बेस्ट बुक नहीं होती यार, मेंस में बस सॉल्व क्वेश्चन पेपर्स होते हैं, सॉल्व क्वेश्चंस के आंसर्स लिखे होते हैं, वो आप खुद से भी लिख सकते हो, तो कोई स्पेसिफिक बुक नहीं है। लर्न ऑनलाइन अर्न ऑनलाइन, तो कोई भी बुक ले सकते हो जिसकी लैंग्वेज आपको समझ में आए। अशोक जैन की बुक है जो बेसिकली वॉल्यूम्स में आती हैं, ठीक है, उसमें आपको दे रखा है अच्छे तरीके से। Very nice, if you are following StudyIQ that is very nice. Now start following StudyIQ Judiciary as well, ठीक है। चलो uh, ये बात समझ में आई मुझे बताओ एक बार, स्पेशल पावर समझ में आया सबको? Is it clear? चलो आगे देखते हैं, ठीक है। Now again uh, जो इंपॉर्टेंट सेक्शन है आपका, power of magistrate to order person to give specimen signatures and handwriting, not very important. The next super important section is 313। अब ये 313 बहुत ही इंपॉर्टेंट है मेंस के लिए, Prelims के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्या बात हो रही है कि power to examine the court, again it is a special power of the court, court की ये स्पेशल पावर है, ठीक है, कि वो एग्जामिन कर रहा है एक्यूज को, और ये जो एग्जामिनेशन है यहाँ पे एक्यूज का, that is a personal examination, ठीक है, that is a personal examination, right. क्या कह रहा है, in every inquiry और trial for the purpose of enabling the accused personally to explain any circumstances appearing in the evidence against him, the court may। अभी यहां पे रुक जाओ पहले, ठीक है, यहां तक पढ़ो क्या कह रहा है कि हर इंक्वायरी या ट्रायल में for the purpose of enabling the accused personally to explain any circumstances appearing in the evidence against him. किसी जो मान लो मैं एक्यूज हूं, मैंने मर्डर किया है, ठीक है, मान लो मैंने मर्डर किया है, तो यहाँ पे कोर्ट मुझे एक मौका दे रही है कि भाई तुम अपनी बात बताओ, तुम्हारे खिलाफ यही एविडेंसेस हैं, तुम्हारा क्या कहना है, तो तुमसे पर्सनली पूछा जा रहा है। तो कोर्ट मुझसे यहाँ पर्सनली पूछ रही है कि बताओ तुम्हारे खिलाफ ये ये एविडेंसेस हैं, what is your say on it, right. अब उसको क्या कर रही है, पर्सनली एग्जामिन कर रही है। Now there are two stages, may and shall. तो यहाँ पे जो डिस्क्रिशनरी पावर है इस कोर्ट की, that may at any stage without previous warning, किसी भी स्टेज पे डिस्क्रिशनरी पावर है जज की, वो क्या कर सकता है, किसी भी स्टेज पे बिना किसी प्रीवियस वार्निंग दिए एक्यूज को put such questions to him as the court considered necessary. अब यहाँ पे डिस्क्रिशनरी पावर है, अगेन एक इंपॉर्टेंट बात, जज साहब जो हैं बिना उसको पहले कोई वार्निंग दिए उससे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है, उससे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं जो जज साहब को लगता है कि जरूरी है पूछना। शैल, अब यहाँ पे it is mandatory, it is mandatory on the, it is an obligation on the magistrate. क्या करेगा, shall after the witnesses for the prosecution have been examined, जैसे ही प्रोसिक्यूशन साइड के विटनेसेस एग्जामिन हो गए हैं, and before he is called on for his defence, question him generally on the answer, uh, on the case.
अब ये एक ऑब्लिगेशन है, it is mandatory. Magistrate क्या करेगा, जैसे ही प्रोसिक्यूशन के विटनेसेस सारे एग्जामिन हो जाएंगे उसके बाद डिफेंस के विटनेसेस एविडेंसेस आने से पहले यहाँ पे उसको पर्सनली एग्जामिन करेगा इस स्टेज पे कि भाई प्रोसिक्यूशन के विटनेसेस पूरे एग्जामिन हो गए हैं, नाउ कम्स डिफेंस का साइड। हमने ट्रायल में देखा था कि अब डिफेंस के एविडेंसेस आएंगे, तो डिफेंस के एविडेंसेस आने से पहले यहाँ पे एक्यूज पर्सन से उससे क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, उससे क्वेश्चन पूछेगा generally on the case. Is it clear? Now provided that in summon case, summon case में जहां पे कोर्ट ने डिस्पेंस कर रखी है पर्सनल अटेंडेंस एक्यूज की, it may also dispense with the examination under clause B. अगर मान लो पर्सनल अटेंडेंस डिस्पेंस कर रखी है सम्मन केस में, यहाँ पे क्लॉज बी में भी इसको डिस्पेंस कर दिया जाएगा, ठीक है। No oath shall be administrator to administer to the accused when he is examined under clause one. तो जब क्लॉज वन में यहाँ पे जब उसको एग्जामिन, पर्सनल एग्जामिन किया जा रहा है, उससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो उस पर कोई ओथ नहीं ली जाएगी, ठीक है, कोई भी ओथ उससे एडमिनिस्टर नहीं कराई जाएगी एक्यूज से जब उसको एग्जामिन किया जा रहा है क्लॉज वन में, राइट। नाउ नेक्स्ट फर्दर क्या कहता है यहाँ पे, the accused shall not render himself liable to punishment by refusing to answer such question or by giving false answer to them. यहाँ पे एक्यूज को कोई भी सजा नहीं दी जाएगी, अगर वो मना करता है कि मैं जवाब नहीं दूंगा तो उस पर उसको कोई सजा नहीं दी जाएगी। The answers given by the accused may be taken into consideration in such inquiry or trial and put in evidence for or against him in any other inquiry into or trial for or any other offence which such answers may lead, which may tend to show he has committed. तो यहाँ पे कह रहा है कि जो आंसर्स देंगे उसको उसके खिलाफ एज एन एविडेंस यूज किए जाएंगे, ठीक है। अगर वो आंसर नहीं देगा तो कोई सजा नहीं दी जाएगी उसको, अगर आंसर दिया है तो फिर उसके खिलाफ वो एविडेंसेस यूज किए जाएंगे। The court may help take help of the prosecutor और defence counsel in preparing relevant questions which are which are to be put to the accused, and the court may permit filing of a written statement by the accused as sufficient compliance of the of this section. यहाँ पे कह रहा है कि कोर्ट जो है प्रोसिक्यूटर की और डिफेंस काउंसिल की हेल्प ले सकता है प्रिपेयर करने के लिए क्वेश्चंस, रेलेवेंट क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे एक्यूज पर्सन से, और वो जो है रिटन स्टेटमेंट द्वारा भी अपने आंसर्स को सबमिट कर सकता है। Clear? Is it clear? Is this section clear? क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। Is it clear? Clear? Just tell me, is this section clear? क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये। Come on, tell me. Come on, come on, come on. Yes, okay, ठीक है। सो This was all from my end in today's session. आज हम यहीं तक पढ़ रहे हैं, ठीक है। 314 से हम आगे पढ़ेंगे नेक्स्ट सेशन में, क्योंकि uh, काफ़ी ज़्यादा पढ़ लिया, काफ़ी ज़्यादा रिविजन कर लिया, तो आज के लिए इतना ही। और कल के सेशन में हम जो है इसके आगे वाले सेक्शन से डिस्कस करेंगे सेक्शंस को। एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करना है, दैट इज StudyIQ जो है आपको प्रोवाइड करता है StudyIQ के कोर्सेज। यहाँ पे आपको ये कोर्सेज मिल रहे हैं अफोर्डेबल प्राइस में, तो you can buy this courses. अगर आप एक से ज़्यादा स्टेट को टारगेट कर रहे हो तो आप महापैक ले सकते हो, और इस महापैक में हमने इंक्लूड कर रखा है 16 स्टेट्स के local acts, you can see here, ठीक है। आप डेमो वीडियोस भी जाके देख सकते हो फैकल्टीज की। तो यहाँ पे 16 स्टेट्स का local acts, major law, minor law, judgement writing, essay writing सब कुछ कवर कर रखा है महापैक में। और ये महापैक आपको अफोर्डेबल प्राइस में मिलेगा तब जब आप यूज करोगे मेरा कोड SHR। तो जैसे ही आप कोड अप्लाई करते हो SHR तो आपको मिलता है मैक्सिमम डिस्काउंट, राइट। तो आपको मिलेगा maximum discount. Just a minute, buy now पे क्लिक करो, अप्लाई करो promo code SHR, SHR। अब some technical glitch is there, but अगर आप प्रोमो कोड अप्लाई करोगे SHR तो आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट, और फिर आपको ये महापैक मिलेगा सिर्फ 14,999 का। तो इन केस अगर आप सिर्फ एक स्टेट स्पेसिफिक तैयारी करना चाहते हो तो स्टेट स्पेसिफिक तैयारी के लिए भी we have state specific courses, ठीक है। यहाँ पे सारे स्टेट के कोर्सेज हैं। Test Series भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं, Chhattisgarh को टारगेट करने वाले स्टूडेंट्स Test Series ले सकते हैं, और वो Test Series आपको मिलेगी 499 में, यूज करके कोड SHR। तो SHR कोड यूज जैसे ही करोगे वैसे ही आपको मिलेगा maximum discount on all these courses as well as on the test series. So this was all from my end in today's session. We'll see you tomorrow at the same time at 4 PM. Till then, bye bye, take care.